अहमाद नगर लो इनिकले प्रिच्वार सबलो मोधी माटलार तुनारू लाइव लो छुदा किसे ने सोचा नहीं था जिस तरह लागत का डेड़ गुना समर्थन मुल्य का बादा हमने निभाया ये संकल्ब भी हम पूरा करने वाले है उपच की उचीत किमत मिले ये सुनिश्चित करने के लिए थोस कदम उठाये जा रहे है भाई और बेनों हाली में हमारी सरकार ने पशूप पालकों को भी किसान क्रेडिट का कार देने का उसका लाब देना शुरू किया मच्वारों को भी ये लाब मिलेगा ऐसे ही गन्ना किसानों की समस्याओं को दूर करने के लिए गन्ने से इथेनौल बनाने के लिए बड़े स्तर पर काम कर रहे है देश भर में इसके लिए प्लांट लगाए जा रहे है भाई और बेहनों पानी को लेकर इस NDA की सरकार का काम आपके सामने है देवी अहल्याबाई होल करने जिस तरह गाउं गाउं कुए और बावडिया खुलने का अभियान चड़ा था उसी तरह यहां की हमारी सरकार भी काम कर रही है हमारा प्रहास है कि नदियों का पानी जो कौकन के समुदर में बैह जाता है उसका सदुप्योग हो किसान को पानी मिले इसके लिए फिर एक बार जब मोदी सरकार बनेगी फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार जब मोदी सरकार बनेगी तो एक विशेज जल सकती मंत्रा ले बनाने का संकल्प हमने लिया है शिरब पानी के लिए एक अलग मंत्रा ले होगा अगर पानी की समस्या का समान करें तो किसान को कभी समस्या पैदा ही नहीं इसके माध्यम से देश की नदियों का या समंदर का पानी कैसे कैसे उप्योग में लाए जा सकता है, टेकनोलोजी के द्वारा लाए जा सकता है, डिसेलिरेशन किया जा सकता है, इसके लिए काम किया जाएगा. साथियो, एक तरफ हमारे संकल्प है, वहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस NCP के ढखोसले हैं, एक तरफ पानी के लिए महायूती सरकार के काम है, तो दूसरी तरफ कॉंग्रेस सरकार में हुए गोटाले और अजीत परिवार के शर्मनाक बयान है. ऐसे ही अपरादों की वज़से देश के लोगों ने कॉंग्रेस का मन और कॉंग्रेस की नियत को अच्छी तरफ जान लिया है, पैचान लिया है, और इसलिए अब जनता ने ही नया नारा दे दिया है. कॉंग्रेस हमेशा के लिए हटाओ, कॉंग्रेस हमेशा के लिए हटाओ, तभी देश में गरीबी धूर होगी. कॉंग्रेस हटाओ, तभी देश आगे बढ़ेगा. Congress हटाओ तभी देश में आधूनिक infrastructure का निर्माण होगा Congress हटाओ तभी देश में सबका साथ सबका विकास हो पाएगा Congress हटाओ तभी देश में गोटाले और प्रस्टाचार से भारत मुक्त हो पाएगा भाई और बहनों इस बार आपका एक एक वोट महा यूती के समर्थन के साथ ही Congress और उसके साथियों को सजाद देने के लिए भी होना चाहिए याद रखिएगा ये भारत को लूड़ते रहे हैं महराश्य को लूड़ते रहे हैं ये लोग गरीब किसानों के दुश्मन है महराश्य की जनता के दुश्मन है हर देशवासी की आखांशा उनके लिए आख में खटक दी इस चुनाव में भी Congress ने जिस तरह तुगलक रोड चुनावी गोटाला किया है वो देश देख रहा है हमारे नवजवान वोटर देख रहे हैं मालूम है ने तुगलक रोड चुनावी गोटाला नहीं है न मालूम ऐसी बात है अख़बार में जड़ा कम आती है लेकिन टीवी पर आपने नौटों के बंडल के बंडल देखे होंगे तुगलक रोड यह दिल्ली के अंदर एक रोड है उस पर एक बड़ा शांदार बंगला है उस पर एक नेताजी रहते हैं और वहां कैसे कैसे खेल खेले गए उसका कच्चा चिठा निकल करके बाहर आए और क्या है मद्यप्रदेश से बोरे बोरे भरकर के रूपिये वहां आए और जो पैसा गरीब बच्चों को कूपोशन से बचाने के लिए